मिलखा दग्रेट और ये रेस ट्राक वो जब भी इस पर होते पूरी दुनिया सासे थामे उन्हें देखा करती थी वो हिंदुस्तान की शान थे वो हिंदुस्तान की जान थे वो सर्फ एक खिलाडी नहीं थे वो एक प्रेणा थे एक जिन्दा दिल इंसान संघर से भरे सफर में जिसने रेस के ट्राक पर भारत को नई बुलंदियों तक पहुचाया फ्लाइंग सिक मिलखा सिंग आज हमारे बीच नहीं रहे कल रात उन्होंने आखरी सांस ली जिन्हें आज चन्रिगड में राज के सम्मान के साथ शाम पांस पजे अंतिम विदाई दी गई लेकिन मिलखा सिंग अपने पीछे वो तमाम सुनहरी यादे छोड़कर गये हैं जो ये देश कभी नहीं भूलेगा खेल के मैदान पर बुलंदी हो या फर जिन्दगी जीने की प्रिणा मिलखा सिंग मिसाल का दूसरा नाम थे वो मिलखा डग्रेट थे जिसके पैरों की रफ़तार तालियों की गूंज में तबदील हो जाती थी आज वो खामोश है थम गई वो रफ़तार जिस पर हिंदुस्तान को नाज था ठहर गई वो दोड जिसके आगे मील के पत्थर छोटे पर जाते थे खत्म हो गई खुर्वत से बुलंदियों तक पहुँचने की कहानी जिन्दगी को जिन्दा दिली से जीने वाले मिल्खा सिंग आज खामोश है मिल्खा सिंग इन दो शब्दों में एक जित थी जुनून था दुनिया को मुठी में करने का जजबा था मिल्खा सिंग इन दो शब्दों में एक सपना था हिंदुस्तान के जंडे को मैदान में सबसे उपर देखने का ये दुनिया छोड़ने से पहले मेरी ख्वाइश है कि कोई नो कोई ऐसा हिंदुस्तानी है यहीं से उठना चाहिए चाहिए लड़का हो या लड़की हो वो आगे बढ़के जो मेरा सपना था जो मैं पूरा नहीं कर पाया उसको पूरा करे देश के लिए गोल्ड मेडल ले और हमारा तरेंगा जहंडा जिसके लिए के लोगों ने जाने गुर्बान कर दी वो जाकर लंपे खेलों के अंदर मिल्खा सिंग एक संघर्ष की कहानी बटवारे की तरास्दी से लेकर रेस के ट्रैक तक का सफ़र कामियाबी की ऐसी कई कहानिया हैं जिनके नायक मिल्खा सिंग रहे ऐसे कई मौके ऐसे कई लम्हे भारत मा के इस सपूत ने देश को दिये जब गर्व से पूरे मुल्क का सिर उचा हो गया जिन्हें आज राजकिय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी गई चंडिगर के पीजियाई अस्पताल में मिल्खा सिंग ने 18 जून की राद अंतिम सांस ली मिल्खा सिंग और उनकी पत्नी दोनों को रुना के चपेट में आ गए 30 मई को मिल्खा सिंग अस्पताल से घर आ गए तीन जून को तबियत बिगडी तो उन्हें दोबारा अस्पताल में भरती कराना पड़ा 13 जून को पत्नी निर्मल दुनिया छोड़ गई और 18 जून को मिल्खा सिंग भी नहीं रहे खेल के मैदान का शेर अलविदा कह गया प्रेनना जुनून और जिद का एक अध्याय खत्म हो गया मिल्खा सिंग जी बातिया खेलों की दुनिया के एक नायब हीरे थे जिनने खेलों को आगे बढ़ाने बहुत बढ़ा योग दें दिया खेलों खेलारी क्या होता है उसके माई ने बताई छोटा बता जब भागता है तो बोलते हैं कि मिल्खाशिंग बढ़ना ते रहो हिंदुस्तान ने खेल जगत के एक अनुठे सितारे को खो दिया कल तक वो हमारे बीच में थे विश्वास नहीं हो रहा कि आज हूँ हमारे बीच में नहीं रहे मैं भगवान से प्रात्ना करूंगी कि भगवान उनके आत्मा को शांती दे और अपने स्री चर्णों में उनको स्थान दे मैदान पर एक युग कांथ हो गया जिससे जुड़ी हर किसी की अपनी यादे है हुग कि अपन आओ लूख हुग हम जूफ लगवा नववाओ नवाम हुग अजड हो माट आव भूख था बसक्तार है घट कि अच ते गया देता है तो सित हैं तो सित वी ने कि आप टूट जग वी ने हूए, उस्सक्तिछ कि अवान पर लिटीं प्र देगा कि वे वीड़ गॉल्फ जब उन्हें शुरू की तब भी मेरी उनके साथ मुलाकात होती रही क्योंकि मेरे फादर और मैं बड़े उनके फैन थे और मेरे फादर चाहते थे मैंने अथलेटिक से सिरी चूज की थी जब मैं क्रिकेट नहीं खेलता था कि मैं मिल्खा सिंग जैसा एक महान एथलेट बनुगा ये मेरे फादर का भी ड्रीम था चलते चलते जिन्दगी में भाग मिल्खा भाग पिक्चर आई जहां पर उनकी तमाम कहानी जो नहीं ने सुनाई तो हर कहानी को हर पन्ने को जब भी पढ़ता हूँ आज भी तो आख से आज सो टबक पढ़ते हैं वो फ्राइंग सिख थे वो अब यादों में हमेशा जिन्दा रहेंगे इन तस्वीरों में मुस्कुराएंगे और जब भी आदाएंगे गर्व से सीना चोड़ा हो जाएगा आज तक ब्यूरो